सोहन को सबक। सोहन और ऋतु भाई बहन थे। दोनों विद्यालय एक साथ आते जाते थे। ऋतु सीधी सादी थी जबकि सोहन को घर में रखी चीजें खाने की बहुत बुरी आदत थी। बिस्कुट, नमकीन, पेस्ट्री, चॉकलेट वह कुछ नहीं छोड़ता था। माँ का भी उस पर कोई असर नहीं होता था। एक दिन माँ ने अलमारी को ही ताला लगा दिया जिसमें बिस्कुट आदि चीजें रखी हुई थीं। अलमारी में बिस्कुट आदि के अलावा दवाइयाँ व कुछ अन्य सामान भी रखा हुआ था। सोहन और ऋतु विद्यालय से लौट रहे थे कि अचानक ऋतु की तबीयत खराब हो गई। पहले तो सोहन ने ध्यान नहीं दिया। जब ऋतु की तबीयत कुछ ज्यादा बिगड़ने लगी तो उसने माँ को ऑफिस फोन किया और उन्हें ऋतु की बिगड़ती हुई तबीयत के बारे में बताया। माँ ने कहा, सोहन लगता है ऋतु को लू लग गई है। तुम ऋतु को ग्लूकोज घोलकर पिला दो, तब तक मैं डॉक्टर को फोन करती हूँ। पर तुम ग्लूकोज का घोल पिलाते रहना वरना मुश्किल हो जाएगी। सोहन ग्लूकोज निकालने के लिए ज्यों ही अलमारी के पास पहुंचा तो देखा कि अलमारी को ताला लगा था। उसने इधर उधर चाबी ढूंढी पर उसे कहीं ना मिली। तब उसने फिर से माँ को फोन किया। माँ बोली, ओ बेटा, चाबी तो मेरे पास है। अब क्या होगा माँ? सोहन फोन पर ही रो पड़ा। फिर रोते हुए माँ से बोला, आपने अलमारी को ताला क्यों लगाया? आपको पता था कि उसमें ग्लूकोज है। माँ ने कहा, पार सोहन तुम्हें भी तो पता था कि उसमें बिस्किट पड़े हैं जो तुम रोज चुपचाप खा जाते हो ना। तुम बिस्किट खाते न मैं ताला लगाती और न ऋतु का इतना बुरा हाल होता। अच्छा, मैं डॉक्टर को लेकर अभी आती हूँ। सोहन की हालत खराब। कभी वह ऋतु को देखता तो कभी रोता। थोड़ी देर में माँ आ गई। माँ के घर में घुसते ही सोहन ने पूछा, आप अकेली आई है? आपको पता है ऋतु की तबीयत कितनी खराब है? तभी अदर से आवाज आई, माई तो ठीक हूँ भैया। अरे माँ के आते ही तू ठीक हो गई। सोहन ने ऋतु को गले से लगा लिया। भैया मुझे तो कुछ हुआ ही नहीं था, ये तो तुम्हें सबक सिखाने के लिए हमारी योजना थी। ऋतु बोली, अब मैं कभी चोरी नहीं करूंगा। कहते हुए सोहन रो पड़ा। माँ ने सोहन और ऋतु को गले लगा लिया।